आपको कभी पता नहीं होता कि आपको कब खुद का बचाव करने की जरूरत पड़ जाए। एक कला की गैलरी जाना एक बढ़िया आइडिया था, लेकिन आपको शायद एक नापसंद मुकाबले के लिए इस सुरक्षित जगह पर भी तैयार रहना होगा। एक बुरे आदमी से मिलना। मैंने आज ऐसे किसी से मिलने की तो तैयारी ही नहीं की, लेकिन ऐसे व्यक्ति को कुछ समझाना बहुत मुश्किल है। यहाँ एक बढ़िया तरीका है जो एक हमलावर को नाकामयाब बना देगा, और उसने बढ़िया काम किया। अपने शिकार को इस बेआराम स्थिति में पकड़ना बहुत ही मुश्किल है, लेकिन वो चाहे तो कोशिश कर सकता है। कोशिश करो और तुम ये कर सकते हो। उसका संतुलन बिगाड़ो, उसकी टांग पर मारो और अब आखिर में उसके घुटने के नीचे। ऐसे टांगों के साथ वो कुछ और नहीं कर सकता। दुश्मन फिर से खड़ा हो गया है और नई चुनौती के लिए तैयार है। और ये आ रहा एक और शिकार। ये क्या है? एक मीटिंग डांस। हे, चलो दोस्त बन जाएं। लेकिन ये लड़का इसके मतलब का नहीं है। उसे इस आक्रामक प्रेमी से पीछा छुड़ाना होगा। ये पहली बार नहीं है कि उसे किसी लड़के को समझाना पड़ा हो कि उसे दिलचस्पी नहीं है। क्या मारा है! मुझे लगता है उसे इसके बाद डॉक्टर के पास जाना होगा। उसे अपनी पीठ या किसी और चीज के साथ परेशानी होने वाली है। चलो उन चालों पर थोड़ा गौर करते हैं। एक टांग को इस तरह रोकें और घुटने के नीचे जोर से मारें हमलावर को नीचे गिराने के लिए। आसपास का माहौल ठीक नहीं है। बेहतर होगा कि तुम अपना फोन अपनी जेब में रख लो। लेकिन ये मदद नहीं कर रहा। हमलावर पहले से ही उसे शिकार चुन चुका है। चौंकाने वाली बात है, वो उसे ही पकड़ने आ रहा है। ये उम्मीद नहीं थी। ये बहुत बुरा है। उसके पास चाकू है। बस शांत रहो और पहले हमला करो। जब तक दुश्मन दर्द में है और अपमानित है, चलो भाग जाए। उसने कौन सा रहस्यमय तरीका इस्तेमाल किया? हमलावर ने अपना हाथ हमला करने के लिए आगे बढ़ाया। उसके दोनों हाथों को अपने दोनों हाथों से रोके, उसे उसके पीछे लाए। अपनी पूरी जान लगाकर उसे दीवार की तरफ धक्का दें। बिंगो! सब कुछ ठीक था, लेकिन सीढ़ियों पर छोटी सी टक्कर भी एक गंभीर लड़ाई में बदल सकती है। वो आपकी गर्दन पकड़ रहा है। क्या किया जाए? बिल्कुल अपने आप को नुकसान न पहुंचने दें और वापस लड़ें। ये बहुत तेज था। हमलावर गिर गया। ये कुछ ऐसा था जिसकी उसने उम्मीद नहीं की होगी।
चलो अभ्यास करें। आप एक छुपा रुस्तम तरीका इस्तेमाल कर सकते हैं। लड़के की टांगों को रोको, उसके नीचे से निकलो, अंदर की दूसरी टांग पर मारो। जीत! एक खाली पार्किंग लॉट सुरक्षित जगह नहीं है। आंखें खुली रखो, अपराधी हर जगह हो सकते हैं। ये रहा एक। वो आपको पीछे से पकड़ता है और आपसे आपकी सारी चीजें देने के लिए कहता है। आप ऐसी खतरनाक स्थिति में अपना दिमाग चलाना छोड़ नहीं सकते। पीछे मुड़ो और अपने हमलावर के चेहरे को नोचने की कोशिश करो। आप उसकी टोपी फाड़ सकते हैं और पागल होने का नाटक कर सकते हैं। उससे उसका काम खराब हो जाएगा या कम से कम उसका ध्यान थोड़ी देर के लिए भटक जाएगा। वो कितनी अच्छी लग रही थी, लेकिन उसने टोपी क्यों चुरा ली? मैं अपनी माँ को क्या बताऊंगा? ओह, ये शहर बहुत खतरनाक है। मुझे बस इस जगह से निकलना है और फिर मैं सुरक्षित हूँ। ये अकेले चलने के लिए सबसे आसान जगह नहीं है। वो तुम्हें देखकर खुश है। उसने तुम्हें तुम्हारे कपड़ों से पकड़ा। तुम्हें क्या करना चाहिए? इस स्थिति से बाहर निकलने का एक तरीका है। वो तैयार है। ये दर्द देने वाला है। क्या ये टूट गया? आपको बस ये करने की जरूरत है। एक हाथ से हमलावर की कलाई पकड़ें, दूसरे से कोहनी को नीचे से दबाएं और हमलावर को पीछे धक्का दें। कभी-कभी एक लड़ाई जीतने के लिए बस आपकी कलाकारी की जरूरत होती है। एक ना उम्मीद और नापसंद मीटिंग। क्या होगा अगर हम उसके साथ छुपन छिपाई खेलें? आंखों को अपने हाथों से बंद करें। पीकबू! वो दरअसल उसके लिए तैयार नहीं था। पीकबू! कोई बात नहीं, आप उससे हमेशा मुंह मोड़ सकती हैं। और अपनी आंखों को अपने हाथों से फिर से ढक लें। ये बहुत अजीब है। पीकबू, मुझे देखो। उसे जरूर ये खेल बिल्कुल नहीं पसंद आया। और अब ये तुम्हारी बारी है। उसे जरा नहीं पता कि हो क्या रहा है। जब तक वो समझने की कोशिश कर रहा है, ये भागने का समय है। सुनसान गलियां खतरनाक जगह हो सकती हैं। उस लड़के से दूर रहना बेहतर है, क्योंकि आप उसे अनदेखा नहीं कर सकते। आपको लड़ना होगा। हमलावर ने आपके कपड़े पकड़ लिए। ध्यान लगा कर रखो। आपको शायद उसके जबड़े पर मारना पड़े। क्या मारा है, वो इसी के लायक था। इसे थोड़ा पास से देखें। अपनी पूरी ताकत के साथ उसके हाथों पर मारो, खुद को छुड़ाने के लिए, और उसे एक तेज कोने की मार से हरा दो। एक शांत खाली गली। मेरी माँ ने बताया था ऐसी जगहों पर जाना खतरनाक है। ये आदमी जरूर उसका वॉलेट लेने की कोशिश कर रहा है।
आज नहीं। इसे इससे संभालने का मौका मत दो, भागो। ये रहा एक तरीका कि आप किसी भी चीज के लिए तैयार कैसे रह सकती हैं। तुम पकड़े गए हो। उसके हाथों को अपने हाथों से मोड़ो, अपराधी को इस स्थिति में करें और उसकी ठोड़ी को अपनी हथेली से मारें, उसे पीछे हटाने के लिए। अगर आप हमले के बीच में हैं तो सब एक सही खेल है, बल्कि एक छतरी भी अच्छा हथियार हो सकती है। आप दीवार के साथ लग कर खड़े हैं, आप क्या करेंगे? बटन दबाएं और हैंडल को खोल दें। ओह, वो सीधा उसके, खैर आपको पता है कहाँ लगा। हाँ, लड़कों को ये पसंद नहीं होता। और अब आपके पास भागने के लिए 1 मिनट है। अब हम बिना छतरी के कहीं नहीं जाएंगे। शहर के पास सैर आपको एक बुरी स्थिति में डाल सकती है। खुद पर विश्वास रखें और आगे बढ़ें। वो लड़की क्या मारा है, वो थोड़ी देर आराम कर सकता है और तब तक तुम भागो। ठीक है, ये रहा आपका हमलावर। आप क्या करेंगे? उसकी बाजू पकड़ें, उसके ऊपर झुकें, हिप पर झुकें और हमलावर के ऊपर कूदें। उसे लात दें और उसके कानों पर जोर से मारें। ये किसी को भी सुन करने के लिए काफी है। एक अपराधी से पकड़े जाना शायद सबसे बुरी चीज है जो हो सकती है। मैं कहाँ हूँ? मैं यहाँ से बाहर कैसे निकलूं? मैं अपने हाथ खोल नहीं पा रही हूँ। हथकड़ी से लड़ने में मेरी सारी शक्ति खत्म हो गई। वो आ गया। काले कपड़े, मुंह पर मास्क, वो डरावना लगता है। अपना मुंह बंद रखो। उसने बंदूक गिरा दी। वो बहुत अनाड़ी है। ये भागने का अच्छा बहाना है, खास तौर पर जब ये पता चले कि हथकड़ियां बिल्कुल भी कसी नहीं हुई है। वो उसे नुकसान नहीं पहुंचाने वाली, बस उसे उसकी बंदूक वापस कर देती है। और जब तक वो ये सोचकर हैरान है कि उसका शिकार कितना दयालु है, वो भाग जाती है। उसे इस सदी के अपराध के लिए ज्यादा तैयारी करनी चाहिए थी और अब से खिलौने की दुकान से हथियार नहीं खरीदना। अच्छी लड़कियों के लिए अंधेरी जगह जाने के लिए नहीं होती। आपको कभी नहीं पता होता वहाँ कौन होने वाला है।
लेकिन अगर आपके हमलावर के पास चाकू है, आप उसे फिर भी बेहथियार कर सकते हैं। उसके पास कुछ रहस्यमय चालें हैं। शुरू हो जाओ। हो गया, अब आप भाग सकते हैं। चलो एक बारी में एक चाल चलें। पीछे से ना उम्मीद पकड़। चाकू वाले हाथ को अपनी ठोड़ी से पीछे करें। अपने सर से नाक पे तेजी से मारें। सीधा निशाना। क्या आपको हमारे आत्म सुरक्षा के आइडियाज पसंद आए? क्या आपको कभी ऐसी तकनीक इस्तेमाल करनी पड़ी? हमें कमेंट्स में बताएं और इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल को दबाएं।